दोस्तों, आज के रेसिपी में हम बनाएँगे मुर्गी के पंजे का सूप। तो दोस्तों, आप देख सकते हो हमारे पास यहाँ पे मुर्गी के पंजे हैं। मैंने इसको अच्छे से साफ़ कर ली हूँ और इसको मैंने इस तरह से कट कर ली हूँ। दोस्तों, पंजे में हड्डियों तक कटा होना चाहिए, जैसे कि आप देख सकते हो इस तरह का। तो इसका दोस्तों हम सूप बनाएँगे तो सूप बनाना स्टार्ट करते हैं। तो हम सबसे पहले कुकर में पानी रखेंगे, जितना कि हमें सूप की आवश्यकता है उतना ही पानी डालेंगे। इसमें पंजा डाल देंगे। अब इसमें हम डालेंगे दोस्तों अदरक कटा हुआ, लहसुन डालेंगे, हरी मिर्च डालेंगे। उसके बाद दोस्तों इसमें डालेंगे नमक और इसमें हम डालेंगे काली मिर्च का पाउडर, लाल मिर्च पाउडर आधा चम्मच से कम। अब इसमें हम डालेंगे सोया सॉस। दोस्तों बिना सोया सॉस का भी आप बना सकते हैं, यहाँ पे मैं सोया सॉस डाली हूँ। अब इसमें हम डालेंगे विनेगर। विनेगर नहीं तो इसकी जगह आप लेमन का जूस यूज कर सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे हरा धनिया का डंडी वाला भाग। उसके बाद दोस्तों इसका हम ढक्कन लगाएँगे और दो सीटी इसका आने तक हम पकाएँगे। दो सीटी हो गया दोस्तों, कुकर भी अच्छे से ठंडा हो गया। अब इसको हम खोलेंगे। तो दोस्तों आप देख ही सकते हो सूप में कितना फ़र्क हुआ है। इसमें मैंने तेल वगैरह कुछ भी नहीं डाला है। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाती हूँ ये कितने अच्छे से पक भी गया है, सूप बनने के लिए पूरा तैयार है। और दोस्तों अभी तक चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल की घंटी को बजाना ना भूलिएगा। तो दोस्तों हम सूप को छान लेंगे। दोस्तों मैंने पंजे का और अलग-अलग तरीके की रेसिपी बनाई हूँ, अगर आपने नहीं देखे हैं तो ऊपर दिए आई बटन पर क्लिक करके आप वो रेसिपी देख सकते हो। उसके बाद दोस्तों हम मीट को अलग कर लेंगे, मतलब पंजे को हम सूप में डाल देंगे और बचे हुए चीज़ों को हम बगल कर देंगे। अब इसको हम बनाने के प्रोसेस पर चलते हैं दोस्तों। ये देखिए कितना पतला है, तो इसको हम और गाढ़ा करेंगे। तो गाढ़ा करने के लिए इधर मैं कढ़ाई रखी हूँ, कढ़ाई में हम डालेंगे घी। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे मैंने दो लहसुन को इस तरह से बारीक कट कर ली हूँ, इसको डाल देंगे। हरी मिर्च डालेंगे, आप तीखा अपने अनुसार डालिए दोस्तों। एक प्याज को मैंने बारीक कट कर ली थी, इसको डाल दी हूँ। अब इन सबको थोड़ा सा भूनेंगे। दोस्तों अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए और ये रेसिपी को अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलिएगा। अब इसमें हम दोस्तों सूप डालेंगे। सूप को गाढ़ा करने के लिए दोस्तों हमारे पास इधर देखिए कॉर्नफ्लावर दो चम्मच है, इसका हम एक अच्छा सा घोल बनाएंगे।
तो दोस्तों, आप देख सकते हो घोल अच्छे से बन के तैयार हो गया है। अब इसको हम सूप में डालेंगे, जिससे कि दोस्तों सूप अच्छे से गाढ़ा हो जाएगा। घोल को डालते ही दोस्तों हम तुरंत इसको डोलाएँगे सूप को, नहीं तो क्या है, घोल एक जगह थक के आ जाएगा। गैस की आंच पूरा तेज करके हम इसको पकाएँगे। तो दोस्तों आप देख सकते हो सूप अच्छे से गाढ़ा हो गया है, मतलब ये बन गया है। दोस्तों यहाँ पे मैं आपको एक बात और बताना चाहती हूँ कि मैंने सूप का और भी वीडियो बनाई हूँ, अगर आपने नहीं देखे हैं तो ऊपर दिए हुए बटन पे क्लिक करके वो वीडियो आप देख सकते हो। उसके बाद दोस्तों इसमें हम डालेंगे एक चम्मच काली मिर्च का पाउडर। गैस की आंच बंद कर देंगे, इसको हम मिलाएंगे। इससे दोस्तों टेस्ट सूप में बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा। तो ये रहा दोस्तों सूप पीने के लिए तैयार है। अब बनाइए, पीजिए और मुझे कमेंट में बताइए कि रेसिपी कैसी लगी।